क्या आपने कभी सोचा है कि प्राचीन मंदिरों में कुआँ या कोई जलाशय क्यों होता है? क्या कभी इस बात पर विचार किया है कि हम परिक्रमा क्यों लगाते हैं और यह परिक्रमा एक खास दिशा में ही क्यों होती है? इन सब के पीछे वैज्ञानिक कारण है। प्रदक्षिणा का अर्थ है परिक्रमा करना। उत्तरी गोलार्ध में प्रदक्षिणा घड़ी की सुई की दिशा में की जाती है। इस धरती के उत्तरी गोलार्ध में यह एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। अगर आप गौर से देखें तो नल की टोटी खोलने पर पानी हमेशा घड़ी की सुई की दिशा में मुड़कर बाहर निकलेगा। अगर आप दक्षिणी गोलार्ध में चले जाएं और वहां नल की टोटी खोलें तो पानी घड़ी की सुई की उल्टी दिशा में मुड़कर बाहर निकलेगा। बात सिर्फ पानी की नहीं है, पूरा का पूरा तंत्र, पूरा का पूरा ऊर्जा तंत्र इसी तरह काम करता है। उत्तरी गोलार्ध में अगर कोई शक्ति स्थान है और आप उस स्थान की ऊर्जा को ग्रहण करना चाहते हैं तो आपको घड़ी की सुई की दिशा में उसके चारों ओर परिक्रमा लगानी चाहिए। जब आप घड़ी की सुई की दिशा में घूमते हैं तो आप कुछ खास प्राकृतिक शक्तियों के साथ घूम रहे होते हैं। कोई भी प्रतिष्ठित स्थान एक भंवर की तरह काम करता है क्योंकि उसमें कंपन होता है और यह अपनी ओर खींचता है। दोनों ही तरीकों से ईश्वरीय शक्ति और हमारे अंतर्मन के बीच एक संपर्क स्थापित होता है। घड़ी की सुई की दिशा में किसी प्रतिष्ठित स्थान की परिक्रमा करना इस संभावना को ग्रहण करने का सबसे आसान तरीका है। खास तौर से भूमध्य रेखा से 33 डिग्री अक्षांश तक यह संभावना काफ़ी तीव्र होती है, क्योंकि यही वह जगह है जहां आपको अधिकतम फायदा मिल सकता है। अगर आप ज़्यादा फायदा उठाना चाहते हैं तो आपके बाल गीले होना चाहिए और इसी तरह और ज़्यादा फ़ायदा उठाने के लिए आपके कपड़े भी गीले होने चाहिए। अगर आपको इससे भी और ज़्यादा लाभ उठाना है तो आपको इस स्थान की परिक्रमा नग्न अवस्था में करना चाहिए। वैसे गीले कपड़े पहनकर परिक्रमा करना नंगे घूमने से बेहतर है। इसका कारण यह है कि शरीर बहुत जल्दी सूख जाता है, जबकि कपड़े ज़्यादा देर तक गीले रहते हैं। ऐसे में किसी शक्ति स्थान में परिक्रमा गीले कपड़ों में करना सबसे ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इस स्थान पर आप उस स्थान की ऊर्जा को सबसे अच्छे तरीके से ग्रहण कर पाएंगे। यही वजह है कि पहले हर मंदिर में एक जल कुंड ज़रूर होता था, जिसे आमतौर पर कल्याणी कहा जाता था। ऐसी मान्यता है कि पहले आपको कल्याणी में एक डुबकी लगानी चाहिए, फिर गीले कपड़ों में मंदिर भ्रमण करना चाहिए, जिससे आप उस प्रतिष्ठित जगह की ऊर्जा को सबसे अच्छे तरीके से ग्रहण कर सकें। लेकिन आज ज़्यादातर कल्याणी या तो सूख गए हैं या फिर गंदे हो गए हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें। इस तरह की और भी वीडियोस पाने के लिए Deshi Bhakti चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं।